दोस्तों नमस्कार, NEWTRADERSDAILYHELP में आपका स्वागत है। दोस्तों कल हमने आपको बताया था कि मार्केट गैप अप ओपन हो सकती है, तो गैप अप ओपन हुई लगभग साढ़े छः छः सौ के ऊपर हुई और गैप अप हो ओपन होके थोड़ा सा ऊपर गई। इसके बाद में फिर मार्केट आज बेरिश रही। मार्केट आज तो बेरिश रही, बहुत देर बहुत देर तक कुछ बना नहीं, पूरा टाइम डीके हुआ। लेकिन आखिरी में जो लोग आखिरी में बने हुए थे उनको कुछ प्रॉफिट मिला, हमको तो नहीं मिला, हम तो जल्दी निकल गए थे। लेकिन जो लोग बने थे उनको अच्छा प्रॉफिट मिला, बढ़िया प्रॉफिट मिला। तो लगभग आज जो है डेली डेली चार्ट पे आप देखेंगे तो आज लगभग 600 पॉइंट की में आपका ये bank Nifty अप डाउन किया है। अप डाउन नहीं किया है, अप से डाउन किया है, सिर्फ अप से डाउन किया है, अप डाउन भी नहीं किया आज तो। तो हम लोगों ने आज कैसे ट्रेड लिया, कैसे लॉस किया, कैसे प्रॉफिट किया और कल क्या होगा उसके बारे में जानने के लिए चलते हैं चार्ट पे। दोस्तों हम चार्ट पे आ गए हैं। आज हमने ट्रेड कैसे लिया इसके बारे में जानते हैं। देखिए ये नौ पंद्रह पे, ये पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है और नौ पंद्रह पे हमारी मार्केट चालू हुई। पहली ही कैंडल बुलिश हैमर जैसी कैंडल बना दिया। परफेक्ट हैमर तो नहीं बोल सकते, लेकिन हैमर जैसी शक्ल की कैंडल बनाया इसने। फिर मार्केट देखो दूसरी कैंडल भी हल्का हैमर जैसी बनाई। इसके बाद में तीसरी जो पाँच मिनट की कैंडल है ये भी बुलिश कैंडल बनाई और चौथी कैंडल ये भी बुलिश बनाई। तो ये है हमारा पंद्रह मिनट का रेजिस्टेंस, ये है सपोर्ट। हमने जब ये पंद्रह मिनट की लाइन ड्रॉ किया, फिर इसके बाद में मार्केट जो है यहीं पे सस्टेन करने लगी। सस्टेन करने के बाद धीरे धीरे नीचे आई। नीचे आने के बाद में फिर ये यहाँ तक तो बहुत धीरे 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 पूरा टाइम टाइम डीके किया इसने। सेलर को पैसे बनाया। आज इसने सेलर को आ, पैसे बनाया है और बायर बेचारा तो आज लूट गया।
और तो देखो ये हमारा रेजिस्टेंस है, ये हमारा सपोर्ट है, और हमने एक ट्रेंड लाइन देखो यहाँ से खींची है। ये देखो ये ट्रेंड लाइन खींचा था। इसके बाद जब मार्केट नीचे आई है तो मार्केट पूरी तरह बुलिश हो गई है। अब आप देख लो यहाँ से और यहाँ तक आने में इसको कितना लगा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, अस्सी मिनट में आ गई है। अस्सी क्या ये दो निकाल दो तो सत्तर मिनट में, यानी एक घंटे में इसने पूरा पैसा बना के दिया। आखिरी घंटे में, आखिरी घंटे में लोग निराश होकर निकल जाते हैं। मैं भी निकल गया, मुझको भी कुछ नहीं मिला आज। लेकिन मार्केट ने आज पैसा दिया। साइडवेज रहने की आशंका थी और लेकिन मार्केट आखिरी वक्त में ये इसने पैसे बनाया। तो हम देखेंगे कि अब कल हम लोग कैसे क्या करेंगे। कल का हमारा जो सिनारियो है वो अगर फ्लैट ओपन होती है, अब फ्लैट ओपन होने का देखो इसका बहुत लंबा एरिया हो गया है, बयाल चौवालीस जो है, चौ, चौवालीस एक सौ पैंतीस तक आई थी मार्केट यहाँ, चौवालीस एक सौ पैंतीस, यहाँ से लेके आपको यहाँ तक जहाँ मार्केट ओपन हुई थी उसके ऊपर भी लगभग चौवालीस सात सौ के आसपास, यानी छः सौ पॉइंट में मार्केट कहीं भी खुलेगी। तो आप ये समझ लीजिए कि आज ऊपर की तरफ कॉल की तरफ हम तभी जाएंगे और बहुत कम क्वांटिटी से जाएंगे, क्योंकि कॉल की तरफ हमको अगर यहाँ पे ऊपर होती है, फ्लैट ओपन होती है और यहाँ पे सस्टेन करती है या सीधा जाके एक प्राइस एक्शन बनाती है, रिटेस्ट करती है, फिर इसके बाद ऊपर जाएगी, यानी 800 के ऊपर जाएगी, तब हम इसको ट्रेड करेंगे। जब ये 800 के ऊपर, चौवालीस आठ सौ के ऊपर चली जाएगी तब हम इसको ट्रेड करेंगे कॉल में। और अगर ये नीचे की तरफ पुट में आती है, यहाँ पे कहीं भी यहाँ पे खुल जाए, यहाँ से यहाँ तक कहीं भी खुले, तो जब ये चौवालीस, देखो आज आप कल का सिनेरियो जो है वो पुट की तरफ बन रहा है। कल जो है मार्केट नीचे जाने की संभावना है, क्योंकि हाँ एक चीज़ और है कि अगर ये नीचे की तरफ खुल गई फ्लैट, यहाँ नीचे की तरफ बयालीस दो सौ तीन सौ पे खुल गई, चौवालीस दो सौ तीन सौ पे खुल गई, तो फिर मार्केट की ऊपर जाने की संभावना, क्योंकि ऊपर और नीचे, ऊपर बहुत ज़बरदस्त रेजिस्टेंस और नीचे बहुत ज़बरदस्त सपोर्ट किया है, लेकिन फिर भी आज इसने सपोर्ट को ब्रेक करने की कोशिश किया है, उसको अटैक कर दिया है उस पर।
अगर ये यहाँ पे कहीं भी खुलती है, खुल के कुछ देर तो जैसे आज इसने किया है, जैसे आज किया इसने, सस्टेन करने के बाद नीचे की तरफ आती है तो हम लोग पुट साइड में प्रॉफिट ले सकते हैं। रही बात गैप अप और गैप डाउन की, तो अगर ये गैप डाउन चौवालीस चौवालीस के नीचे, चौवालीस के नीचे गैप गैप डाउन खुलती है, अगर ये चौवालीस के नीचे, चौवालीस हज़ार के नीचे गैप डाउन खुलती है तो हम लोग पुट साइड प्लान कर सकते हैं। चौवालीस, तिरालीस सात सौ, तिरालीस सात सौ पे भी एक सपोर्ट है, उसको ध्यान रखिए। तिरालीस सात सौ तक जाएगी, जा सकती है। अगर तिरालीस सात सौ को इसने सात सौ को तोड़ दिया तो तिरालीस पाँच सौ तक जाएगी, तिरालीस सात सौ। और अगर इसको इसने ब्रेक किया तो तिरालीस पाँच सौ तक ये जाएगी, तिरालीस पाँच सौ तक जा सकती है। अगर गैप अप ओपन होती है तो गैप अप ये ओपन हो तो आप ये समझिए कि 45 के ऊपर हो, 45 के ऊपर अगर गैप अप ओपन होगी तब हम कॉल साइड अच्छा प्रॉफिट बना सकेंगे। अगर ये 45 के ऊपर गैप अप ओपन होती है, फिर पहली कैंडल इसके बाद थोड़ा सा ऊपर जाके रिटेस्ट करके ऊपर जाती है, या फिर पहली कैंडल के बाद में थोड़ा सा सस्टेन करके ऊपर जाए तो हम कॉल साइड प्लान करेंगे और अच्छा प्रॉफिट फिर हम पैंतालीस, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ तक जा सकते हैं। देखो अभी कैसा हो गया है, आज का जो सिनेरियो है बहुत ही, कल कल जो कल का सिनेरियो है ये एक्सपायरी है। अगर ये करेगी तो बहुत लंबा बूम करेगी। अगर ये गैप अप ओपन हो गई, गैप अप ओपन होने के बाद अगर ये नीचे की तरफ आती है तो ये हमको फंसाएगी। और अगर गैप डाउन ओपन होती है, गैप डाउन होके ऊपर जाएगी तो भी फंसाएगी। और जहाँ तक संभावना है कल bank nifty को गैप डाउन ओपन होने की संभावना ज़्यादा है कि गैप डाउन ओपन होगी। नब्बे परसेंट गैप डाउन ओपन हो सकती है, दस परसेंट साइडवेज हो सकती है, फ्लैट ओपन होकर साइडवेज होना। तो <clears throat> कल मैंने आपको बताया था कि गैप अप ओपन होगी, गैप अप ओपन हुई। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ ये मैं आपको कोई कॉल टिप्स नहीं दे रहा हूँ, कोई टिप्स नहीं दे रहा हूँ मैं आपको। मेरा अनुमान है, ये सब मैं सिर्फ स्टडी के लिए, एजुकेशन पर्पज के लिए वीडियो बना रहा हूँ। इसमें आप कॉल ले, आप ट्रेडिंग करने से पहले अपने शेयर मार्केट एक्सपर्ट से सलाह ज़रूर लें। तो आज की इतना ही, कल जो है हम नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।